हेलो फ्रेंड्स कैसे आप सब आज हम बनाएंगे केसर मेलाई कस्टड इसके अंदर बहुत सारे फ्रेश फ्रूट्स और ड्राय नट्स होंगे इस वजह से यह बहुत ज्यादा हल्दी है हुआ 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 है हम दो लिटर फूल क्रिम दूद लेंगे इसे हम बॉइल करके हाफ हर लेंगे जब यह आदा हो जाएगा तब हम इसमें कस्टड आट करेंगे दूद को बॉइल करने से हाफ करने से उसका जो टेक्स्टर है वो बढ़ जाता है और टेस्ट भी बढ़ जाता है आलमस्ट को काफ़ी थिक हो चुका है केसर मलाई कस्टड के लिए हमने बिना फ्लेवर के कस्टड पॉडर लिए अगर आपको विदाउट फ्लेवर नहीं मिलता है तो आप बनिला फ्लेवर का भी पेस्ट ले सकते है इसमें हम रूप प्रिचर पानी से एक पेस्ट बना लगते है इसे हम गरम पानी से नहीं बनाते क्योंकि इसमें लंप सा जाते हैं इसे हम रूप प्रिचर पानी से ही स्रफ बनाते हैं कैसर को हमने पहले से ही आदे खिंटे से पहले भीटो के रखना था भूद बने पानी में अब हम इसमें एट करेंगे काष्ट contarख बना नहीं में भीट करेंगे आवर हम दुझ करेंगे या This is a listoy . कि रॉपका मॉपना हो रुपक कि बनातते हैं कि र्मान को कि भीट खेंगे अब अब अपने कस्टरड मिक्स को इसमें एड़ करेंगे और साथ साथ चमच इसमें हिलाते रहेंगे ताकि इसमें लंपस्ना बढ़े इसमें आप शुगर आइट करेंगे और सांदर दिसे हिलाते रहेंगे शुगर आप अपने हसाब से आइट करेंगे इसके अंदर जिने कम राइट करना हो वो कम खासके हैं अब इसमें हम ड्राइ फ्रूट सेंट करेंगे क्योंकि यह केसर मलाई कास्टड है तो इसमें ड्राइ फ्रूट की थोड़े स्यादा दलेंगे कर्टाब किस्सा थो नजीत है कर्टाब किस्टाप में चराऊंकी को है अहांगा होती है कि ऐलहाची पावड़ करें ंगाई कि अप्रिश्य एक लाची पवड़ के सुछ आक अब हमारा केसर मलाई को कस्टड जो रहा है अल्मोस्ट अब हम इसे थंडा होने के लिए रख लेंगे यह इसे कना सब्सक्राइए इसाकर इसमें इसाये रहा है को सबस्ट अब हमें गए सबस्टाइब और अब इसमें गए जो किसर मलायि पॉस्ट में अब स्थ ti पड़ करेंगे अब इसमें जो करेंगे सब्सक्षाइ Всем के जिला संडें। इस मचोल पसंदें तोस के अले जिए भूट defense आपने परफित परक्षाइं आपको जो दिक अले करें, पूटेज जो अले अले, जो अले और सब्सक्राइण। कर बने, लाओना और को और जास लाओना लाओना हैं क्वाइब प्राओना लाओना, लाओना लाओना लेगा हैं अज़े बड़े होतो से आप स्लाइज कर सकते हैं तो पीजी में काट सकते हैं अब हम इसे मिक्स कर लेते हैं केसर में लाइकस्ट्रट की खासिथ है कि हमने इसका 2-0-5 लिल्क लिया था उसे 1 फूर्ट करना होता है इसका टेक्स्ट्रय से खोय के जित तरह से होना चाहिए कि इसमें बहुत सारे ड्राइफ्रूट्स दरते हैं तो यह वैसे भी हल्दी डज़र्ट है अब इससे में गर्णिश कर लेते हैं ड्राइफ्रूट्स के साथ अबार बख। से भी करें अड़र्बर्ण में कि अग्रूबर्ण अग्राइब करें रुटें कि आपते हैं अग्रोड़्स कि एाफ्रूबर्ण व्सक्राइब तो बहुआ कि दॉटें इसक दो बादब कि अटका को और खब एंग अमीज़ अब हम इसमें इसकी खास चीज एक करेंगे केसर है केसर मेलाई कस्रड़ करने के लिए केसर मेलाई कस्रड़ करने के लिए आप इसको दो करके फ्रिज में रखके फिर सरफ करें करेंगे लिए करेंगे करेंगे लिए कर दो दो प्रयंग झाल हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आज हम बनाएंगे फिश करी आज हम मार्केट आएं फिश लेने के लिए और हम फिश लेंगे रूफिश तो चले आएं हम फिश लेते हैं फिर रूफिश होती है वो मीठे पानी की फिश होती है और खाने में बहुत टेस्टी होती है चले आएं इसे चेक करते हैं, चेक करने के लिए गिल्स को ऐसे उठाकें देखेंगे, अगर ये रेड हैं तो फ्रेश हैं और अगर ये ब्राउन हो तो ये फ्रेश नहीं होता फिश फ्रेश लग रही है, चलो फ्रेश लेते हैं फिर करते हैं, तो फिश के अपना एक डिफरेंट टेस्ट होता है, मीठा टेस्ट होता है जादतर ये फिश ये करी ये पकाड़ों के लिए या फ्राई करने के लिए यूज की जाती है फिश क्लीन होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, फिर हम चलते हैं घर और चलके फिश करी बनाते हैं सबसे पहले हम फिश को वाश करेंगे, वाश करने के लिए हमें साल्ट और कर्ट की जरूरत होगी तो टेबल स्पून हम सॉल्ट दालेंगे इसमें सॉल्ट को हम फिश के चारो सरफ रब कर लेंगे सॉल्ट करेंगे अपार स्सुल्ट को बना स्वल्ट नहं करना वाल प्रैकिस सॉल्ट करेंगे करेंगे पानी से वाश करनेंगे चितरी के से कम से कम से तीन से चार बर हम वाश करेंगे कर दो पर दो करेंगे के अब सब्सक्राइब कर दो करेंगे अब बनाई किने नहीं चिटे सिर्टी अ कि अब हो उचाओ जे स्केपल, किंजूंगी चिर्ञ्टी उच्भाओ कर दोगा, पड़ुण। वंच्भाज की नहीं बड़ुईा, जर सोझे घड़ुई, जर सकते हीं घट हैं, जर समस्सके इमच्भाओल जर सकताउ हुंड़। कार्जय के अचूमारी जहां दो लगे तक तब जूरा में जाएं जाएं के अच्छाटियों नहीं टिप हो जब दो दे जब टूली जाएं ज साइल के साथ नग जब जाले जा ब आएं का बढ़किके अच्छार बड़ है। आप चाहने तो इसमें डर्मिन पॉडर या हल्दी भी दाल सकते हैं, असमें भी समल्च है, इसकी कम हो जाती है जातों लातों मोल Khalीं ऄंगे ब मेचान लाइक, के अर्मिन वास भार कlचने कॉच्सक्षक लाइक काऊ झाल Сबसक भी कर दो तीन बाद कौश कर चुके हैं अब हमारी पेश्चा है बिल्कुल साफ है अब हमारी पेश्चे होती है वो मिठे पानी की होती है और खाने में बहुत अब हमारी पेश्चे होती है अब इसके पिश्च पॉकोड़े पिश्च प्राई इसके आप कुछ भी बना सकते हो और बहुत ही अच्छा बनता है अब हमने फिश्च को गौश कर लिये अब हम इसे मेरिनेट करेंगे इसे हम पहले वाश करने के बाद जिंजर कार्लिक और ब्रेंचिली के पेश्च से मेरिनेट करेंगे इसमें हम लैमिन भी भी मिक्स करेंगे योगर्ट इसमें तो टेबल स्पून अब हम इसको मिक्स कर लेके अच्छे तरीके से अगर्ण अब हम इसे बनाना है तो फिर हम इसे बंद्रे मिनट रखेंगे और अगर नहीं तो फिर इसे हम हम बनार ज़ रहे इसके बाद हम इसे बना लेंगे इसमें थोड़ा थोड़ा मसाला एट करेंगे ताकि इसका फ्लेवर अच्छा आए सबसे पहले हम इसमें दानी की सिरा यह मसाला बनाए इसका इसमें बनाना वाद है इसका लिंक चोहे मैं वीजियो के आट बनाएगे अब देख जिए कोड़ा है तो तो बंग आट रचीली कोड़ आट लात है मैं तोड़ा पाइसी पिसंद करते हैं सवचे से निए तोड़ा सराचीली जाद आट नाल रहें आप अपने देस्ट ने मुताबग भी ताल सकते हैं और इसमें मेरिट करेंगे, फिष मिसाला, यह भी घर का बनावा है, अब मेंसे मेंसे करेंगे, 15-15 मिनट के लिए छोड़ेंगे, फिष को अच्छी तरी के समसाला मेन लगा दिये, ठीक है, इसे मेरिनेट करने के लिए हम 15 मिनट के लिए छोड़ देते हैं, और 15 मिन बाद जो हम करी बनाने के लिए से यूज़ करेंगे, फिष करी बनाने के लिए हमें चार प्यास रहेंगे, इसे हमने बारी बारी काट तीन टमाटर, भनिया, अधर क्लस्टन को हमने चॉक कर लिए और ग्रीन जिली, अपने टेस्ट के असाब से ज़ादा या कम कर सकते हैं, एक पैन में हम और गरम कर लेते हैं, इसके लिए हम सर्सों का तेल यूज़ कर रहे हैं, यूकि इस तेल में जो है रव फिश का सबसे पहले हम इसमें सर्सों आट करेंगे, इसमें जीरा, इसमें जीरा, नच्छ करेंगे, युझे राव, नंच्छ कर देठागी, तर नहीं हैं, यूज़ करेंगे, यूज़ झाले हैं, ज Kathy K यास को थोड़ा हम पका लेते हैं जिससे ये थोड़ा golden brown हो जाए वज़ी सब्सक्राइब बरता है थोड़ा फिर्ट मार्नाइब एक हुआँ बर्वाइब कर लीची पस्ति आए हुआ है हुआ है एक फिशक्री जहें नानी बनाए करती हुआ है आज भी अगर में जब उनके हाथ का टेस्ट याथ करते हूं तो मेरे मूँ में पानी आ जाता है जासमो कलोर चेंज हो गया अब इसमें जो है अजरक लसन जो टॉप करके रखा है इसे मेराइट करेंगे तो पानी लाइंगे यासे कलर चेंज हो रहा है पर हमें जो है इस फोड़ा से खुड़ा सखाब कर दो कर दो कर दो गुण 향ा भी मेटेड्याओ कर दो जीकि तूञूख थाइघ कंदी friendly आपान्ट घंडाओ कि औरीटी नू राचनी आउ एंड़ कर दो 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 कि अब हमारे प्यासरे में वह बुल्डन ज्रॉम हो चुके हैं अब इसमें हम सॉल्टाइट करेंगे सॉल्ट आ प्रेट के साब से एड़ कर सकते हो कमिया जादा तुमाटर दालेंगे इसमें हमने पहले सी काटते रखते रखते हैं अजहीजए और दो माझाईट नाद बसका दो कर दो काटते हो जली तो मैं अचिल्टोर मैं, प्यगचर तो कर दो एो गया बादार्ग जागिटी तो मैं लोड़ियвон Caesar टमाटर हम थोड़ा से पकाएंगे ताकि टमाटर हमारे जोपर की स्केन होती है वो सॉक्त हो जाए और उतर जाए जुछ झाल सक्वंगे घ्यार और जाए लाएंगे को नप्ताइअज लड शनई झाल अब टमाटर पक चुके हैं अब इसमें नसाले आइट करते हैं अले पाउडर सुका धनिया पाउडर सीरे पाउडर सीरे पाउडर पाउडर रोस्टेट सीरे पाउडर इसे लिए अलग साही फ्लेवर आते हैं रेट चिली पाउडर में इसमें एड करें हूँ आप अगर आपको टेस्ट के लिए ज्यादर चाहिए तो आप ज्यादर भी इसमें जाल सकते हैं दरम मसाला घर का बनाया में पेश्ट मसाला है इसका लेक्चे है मैं नास में वीडियो में लिखोंगे यह भी खरका मसाला है और थोड़े से इसमें चिलिते इस दाले गया थोड़े शोरी शालेगे पालर कुम थोड़ाा सब्सक्राइब पूल थोड़ा शोड़ा बुल बुलेंगे जबस्कूदी आदेगे भूनने के बाद इसमें हम थोड़ा से पानी एड़ करेंगे पानी एड़ कर लिये हमने इसमें अब इसे हम छोड़ देंगे कर पानी एड़ करेंगे मसाले तश्बूब अच्छे आरे अब इसमें पिषाइट करेंगे, जो हमने पहले से ही मेरिनेट करके रखिए जब वहले टुग हैं आखिए गड़िए शुगल एब तो हमी ही मेर शोड़ बिशुग लाईब करेंगे, जड़िए ऊंजर अरी साथ पिए युग हुआगगगें तक सकताना रसका पिएमा जकी हुआगगें लेगा बग्वग़िए शुगटाया गवचिए यवच्दूग अजस नहीं घब होगता है अब हो मिस्सेजर है, 5-7 मिनिट के लिए धीमिया अंच को पकाएंगे और ढब करके रखेंगे अब हमारी फिष तेयार है,ब हम इससे डिश आउट करेंगे फिष हमारी तयार हो गई हमने इससे डिश आउट कर लिया है,ब इसे हम गाड़निश करेंगे हरी धनिया से जो पहले से काटके रखावा था यह पिश्कारी की रेसिपी जो है बहुत ही एजी रेसिपी और जिल्दी बन जाती है इसे आप चपाथी या राइस के साथ सब कर सकते है आप इसे घर में ट्राइ करें और फिर मुझे बताएं कि कैसी बनी आपके घर पर इडिश और कमेंट बॉक्क में मुझे बताएं कर दो आपके लेकर साल्वाद के बनेट आपके साल्वाद को ओगा रिल्दी आपके दो है झाल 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 झाल